Hi everyone, welcome back to Unexplored Literature. इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं Gener Fiction का unit first, Sherlock Holmes The Sign of the Four. इसकी बाकी दो यूनिट्स ऑलरेडी कवर की जा चुकी हैं, उसको आप चैनल पे सर्च कर सकते हैं, आपको ईजिली वो मिल जाएंगी, या फिर उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। All right, so now let's start the video. सबसे पहले डिस्कस करते हैं ऑथर के बारे में। सर आर्थर कैनन डॉयल, इनका बर्थ हुआ था मई 22, 1859 स्कॉटलैंड के अंदर, और राइटर बनने से पहले ये एक डॉक्टर थे। इनका जो एक फेमस कैरेक्टर है, डिटेक्टिव कैरेक्टर Sherlock Holmes, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं, जिसको इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था अपनी novel a study in scarlet in 1887 के अंदर। बात करें इंस्पिरेशन की, तो आर्थर ने इंस्पिरेशन लिया है Sherlock Holmes के कैरेक्टर का from his professor doctor Joseph Bell. Sherlock Holmes series के अलावा भी इन्होंने बहुत सारे वर्क्स लिखे हैं, जैसे कि हिस्टोरिकल नॉवल, साइंस fiction और बहुत सारे works including the lost world. And he passed away on July 7, 1930 in England. तो ये तो था पूरा ऑथर के बारे में। अब हम जो मेन कैरेक्टर डिस्कस करने वाले हैं Sherlock Holmes, उसके बारे में देखते हैं कि वो किस तरीके का डिटेक्टिव है, क्या-क्या उसके एक जो फीचर्स बोलते हैं हम वो चीज़ें हैं, और किस तरीके से उसको पूरी सीरीज़ में दिखाया गया है इन the Sherlock Holmes का डिटेक्टिव सीरीज़। Sherlock Holmes एक फिक्शनल डिटेक्टिव हैं जिनको क्रिएट किया है सर आर्थर कॉनन डॉयल ने, और ये जो हमारे कैरेक्टर हैं वो रहते हैं 221B Baker Street in London, जो कि बहुत ही आइकॉनिक एड्रेस है इनके साथ एसोसिएट करते हुए। ये एक कंसल्टिंग डिटेक्टिव हैं जो कि अपनी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टिगेटिंग स्किल्स या फिर रीजनिंग के थ्रू जाने जाते हैं। इनके क्लोज फ्रेंड और कंपेनियन हैं डॉक्टर जॉन एच वाटसन, जो कि अपनी कहानियाँ सुनाते रहते हैं, बहुत ही एडवेंचरस। Sherlock Holmes एक एडिक्ट हैं कोकेन के और अपने साथ एक वायलिनिस्ट भी रखते हैं जो कि प्ले करता रहता है स्ट्रेडवेरियस वायलिन, ताकि वो उनको हेल्प कर सके सोचने के लिए। तो हमारा इसी तरीके का हाउस ऑफ फियर में भी हमने एक डिटेक्टिव देखे थे जो कि Sherlock Holmes से बहुत ज़्यादा अलग थे। तो इसी तरीके से आपको पैरेलल ड्रॉ करने होते हैं। आपका मे बी क्वेश्चन ये आ जाए कि हाउस ऑफ फियर के जो डिटेक्टिव हैं वो किस तरीके से अलग हैं Sherlock Holmes से, या फिर इनके फीचर क्या अलग हैं, क्या क्या themes हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आपका क्वेश्चन एक ही नॉवल से आए, आपका क्रॉस क्वेश्चन भी आ सकता है, इंटर थीम वाला क्वेश्चन भी आ सकता है कि दोनों के अंदर क्या क्या themes हैं। तो इस तरीके से हमने इस वीडियो के अंदर themes भी डिस्कस करे हैं, तो लास्ट तक देखिएगा ताकि आप किसी भी पॉइंट को मिस ना करें। तो अब कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि टाइटल का क्या सिग्निफिकेंस है, कि जो राइटर हैं उन्होंने यही वाला टाइटल क्यों लिया या फिर इस टाइटल के थ्रू वो क्या दर्शाना चाहते हैं। तो जो ये हमारा टाइटल है Sign of Four, वो रिप्रेजेंट करता है ट्रेजर, एडवेंचर और मिस्टीरियस क्वेस्ट को। तो ये रेफर करता है sign of a rich man जिनका नाम था शोल्टो, वो एक सेंट्रल रोल प्ले करते हैं इस प्लॉट के अंदर। And this title is not only about physical sign but symbolic signs भी इसके अंदर हैं। तो यहाँ पे हमें जो हो हमारे डिटेक्टिव हैं Sherlock Holmes, उनकी स्किल देखने को मिलती है कि वो किस तरीके से छोटी छोटी चीज़ों से क्लू निकाल कर पूरी मिस्ट्री को सॉल्व कर जाते हैं। और यहाँ पे हमें ये भी पता चलता है कि भाई क्या डीपर मोटिव्स रहे थे या फिर कौन से क्लूज़ को कैसे यूज़ किया गया। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है इनका डिटेक्ट करने का एक तरीका। बात करें नॉवल की, तो नॉवल के अंदर हमें एक विंडो प्रोवाइड किया गया है social, political and cultural landscape का नाइनटीन सेंचुरी लंदन के, कि कौन कौन से themes, इश्यूज रेलेवेंट थे उस टाइम पे। तो यहाँ पे हमें जो एडवेंचर्स और मिस्ट्रीज दिखाई गई हैं Sherlock Holmes और डॉक्टर वॉटसन जो कि इनके फ्रेंड थे, उनके थ्रू हमें सारी चीज़ें एक्सप्लोर करवाई गई हैं। अब literature का इंपॉर्टेंस ही क्या होता है, हम ये सोचते हैं कि भाई कहानी पढ़ ली एंड दैट्स इट literature, तो ऐसा नहीं रहता है। आप जब भी एक कहानी पढ़ते हैं तो एक राइटर क्या सोच रहा है, वो क्यों सोच रहा है, that depends on the very social, political, cultural and the personal reasons that writer is having. तो इस तरीके से आपको समझना होता है एक नॉवल को। तो बात करें हमारी इस नॉवल की, साइंस ऑफ फोर की, तो यहाँ पे हमें लंदन का जो सोसाइटी था नाइनटीन सेंचुरी में, उसके अंदर क्या themes और इश्यूज थे वो देखने को मिलते हैं। जो ये नॉवल है उसे सेट किया गया है ड्यूरिंग द ब्रिटिश एम्पायर। तो जो ब्रिटिश हैं वो अपना साम्राज्य ऐसे फैला रहे थे पूरा इंडिया, अंडमान आइलैंड्स, इन सारे इलाकों में। तो वो पूरा उनका क्या एक एम था कि भाई हमने ना अपना सूरज नहीं छिपने देना, ईस्ट टू वेस्ट या फिर जहाँ पे भी हम जाएं हमारा साम्राज्य है वो सिर्फ, ठीक है। तो उनको पूरे जो वर्ल्ड है उस पर कब्जा करना था, अपना जो आइडियोलॉजी है वो फैलाना था। तो वो वाला इनका काम चल रहा था। तो इम्पीरियलिज्म बिल्कुल एक डोमिनेंट स्टेज पे था तब। तो यहाँ पे क्या चल रहा था कि कॉलोनीज़ को एक्सपेंड किया जा रहा था, कंट्रोल में लिया जा रहा था। तो ये काफ़ी सिग्निफिकेंट रोल है जो इस सारे थीम का वो दिखाया गया है नॉवल के अंदर। ये जो प्लॉट है वो इन्वॉल्व करता है एक आगरा के ट्रेजर को। तो वो जो इंडियन रिबेलियन था 1857 का एंड ओपियम ट्रेड, तो ये इन सारी चीज़ों को थोड़ा मिला के दिखाया गया है जो कि आपको स्टोरी में जानने को मिलेगा। ये हाईलाइट करता है कंट्रोवर्शियल और जो प्रॉफिटेबल ओपियम ट्रेड था इंडिया और ब्रिटेन के बीच विक्टोरियन एरा में। तो जो सारी छोटी छोटी themes थी ब्रिटेन की या फिर उसकी जो कॉलोनीज़ के अंदर प्रॉब्लम्स आ रही थी, कैसे कॉलोनीज़ के जो लोग थे वो कैसा फील कर रहे थे, उन पर क्या क्या अत्याचार हो रहे थे, तो उन चीज़ों की भी आपको झलक जानने को मिलती है। यहाँ पे सिर्फ यही नहीं है कि एक चोरी हो गई और डिटेक्टिव ने वो सॉल्व कर दिया, तो that is not all about the detective novels. वहाँ पे आपको सोशियो पॉलिटिकल background भी जानने को मिलेगा। अब इससे पहले कि हम कहानी शुरू करें, आपको करेक्टर्स के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हमारे करेक्टर हैं डिटेक्टिव, जो कि हैं Sherlock Holmes, सेंट्रल करेक्टर हैं वो स्टोरी के। Then is doctor John Watson, जो कि लॉयल फ्रेंड और कंपेनियन है Sherlock Holmes के। Then the third character is Mary Watson, जो कि एक यंग वुमेन है, and she ask for the help from Sherlock Holmes कि आप मेरा मिस्ट्री सॉल्व कर दीजिए, क्योंकि उनके फादर थे जो वो डिसअपेयर हो गए थे and the treasure that he left behind. तो वो पूरा जो एक मिस्ट्री था उसको सॉल्व करने का जिम्मा Sherlock Holmes को मिला था। देन इज थेडियस शोल्टो। तो ये एक आदमी है जो कि मिस्ट्री में एंटेंगल्ड है और बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये भी सॉल्व करवाने में, और ये मेजर शोल्टो का बेटा है। फिर आते हैं जॉनथन स्मॉल। ये एक आदमी है विद अ चेकर्ड पास्ट जो कि कनेक्टेड है इस स्टॉलन ट्रेजर के साथ। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं पूरे प्लॉट को अनफोल्ड होने में। देन इज टोंगा। ये एक नेटिव है अंडमान आइलैंड की जो कि इन्वॉल्व होते हैं इस मिस्ट्री के अंदर। तो ये जो आदमी है वो अपनी एक्सेप्शनल स्ट्रेंथ और एजिलिटी के लिए जाने जाते हैं। देन इज मिसेस हडसन। ये लैंड लेडी है हमारे Sherlock Holmes की, जहाँ पे वो रहते हैं 221 बी बेकर स्ट्रीट लंदन के अंदर। तो इन सारे करेक्टर्स को आपको याद रखना है ताकि आप स्टोरी समझ सकें कि किसका किससे क्या नाता है। वो मूवी में नहीं होता कि आपको स्टार्टिंग में ही सारे करेक्टर्स इंट्रोड्यूस करवा दिए जाते हैं, पूरा ऐसा कैमरामैन फोकस करो types black and white picture में, और फिर आपको एक एक आदमी की बिल्कुल फेशियल एक्सप्रेशन पे वो फोकस करके फिर आपको बताएगा कि ये गरीब आदमी राजू, ऐसा इस तरीके से। ठीक है, तो इसी तरीके से हमने भी आपको करेक्टर्स बता दिए हैं, अब आपको भूलना नहीं है। And will start the summary. कहानी की शुरुआत होती है डॉक्टर जॉन वॉटसन से, जो कि अब Sherlock Holmes से दूर रह रहे थे, तो काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे बॉर्डम और लोनलीनेस के साथ। फिर इंट्रोड्यूस करवाया जाता है मैरी मॉटसन को, जो कि एक यंग वुमेन है, और ये डॉक्टर वॉटसन के पास आती हैं कि यार Sherlock Holmes का मुझे मदद चाहिए, एक मिस्टीरियस केस है उसको सॉल्व कराने में। अब वो केस क्या था कि ये जो लेडी है मैरी मॉटसन, इसके फादर ऐसा गायब हो गए थे और जो उनके पीछे खजाना छुटा था, the treasure belonging to them, वो और फिर एक पर्ल, वो सारी चीज़ें भी गायब हो गई थी ऐसा मिस्टीरियस कंडीशंस में। कुछ पता नहीं था कि उसके फादर कहाँ है, ये सारा खजाना कहाँ गया, कोई भी उनको क्लू नहीं था। तो जो डॉक्टर वॉटसन है वो डिसाइड करते हैं कि भाई मैं होम्स को बोलूँगा कि आप इस केस में इन्वॉल्व हो जाइए और आप इस केस को इनको मॉटसन को सॉल्व करके दीजिए। तो जो मैरी मॉटसन है वो एक्सप्लेन करती हैं कि जो उनके फादर थे कैप्टन आर्थर मॉटसन, वो मिस्टीरियसली डिसअपियर हो गए दस दिन पहले, और बहुत सारे सालों से उसके पास हर साल एक वैल्यूएबल पर्ल भेजता है कोई, और उस सेंडर का उसे नहीं पता, बस उसको रिसीव हो जाता है वो। लेकिन अब एक लेटर आया है जहाँ पे उसको ऐसा बोला गया है to meet her anonymous benefactor, कि जो आदमी आपको ये पर्ल भेज रहा है ना हर साल, उससे आपको मिलने का मौका मिलेगा, तो आप उससे मिल लीजिए, उनको एक लेटर ऐसा मिलता है। तो इसके रिगार्डिंग वो गाइडेंस मांगती है हमारे Sherlock Holmes जो कि है डिटेक्टिव, उनसे। तो Sherlock Holmes इस केस को ले लेते हैं और उनको पता चलता है कि जो कैप्टन मॉटसन है वो एक ब्रिटिश मिलिट्री एक्सपीडिशन के मेंबर थे इंडिया के अंदर, मतलब कि वो मिलिट्री के थ्रू आए थे यहाँ पे अपने वर्क करने। एंड द ट्रेजर है जो इस क्वेश्चन के अंदर, वो एक सिग्निफिकेंट होर्ड है आगरा डायमंड्स का। मतलब कि जब इंडियन रिबेलियन हुआ था उस टाइम पे आगरा के अंदर से बहुत सारे डायमंड्स गुम हो गए थे या फिर कहो चोरी हो गए थे, दोज वेंट मिसिंग, तो उसका ही जो पूरा ट्रेजर है उसकी वो बात कर रही है यहाँ पे। होम्स बिलीव की जो ट्रेजर है उसी से उसको ये जो मिस्टीरियस गिफ्ट आ रहा है हर साल, कोई एनोनिमस आदमी भेज रहा है, उसका और उसके फादर के डिसअपेरेंस का कुछ न कुछ तो लिंक है। तो अब Sherlock Holmes और वॉटसन इन्वेस्टिगेट करते हैं इस मामले को और उनको पता चलता है एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स सा प्लॉट जहाँ पे चार कन्विक्ट्स, मतलब जेल से छुटे हुए लोग थे अंडमान आइलैंड के अंदर। ये जो आदमी थे इनके पास था बहुत सारा ट्रेजर। अब वो ट्रेजर उनको कैसे मिलेगा कि इन चारों लोगों को एक एक टुकड़ा दे रखा था मैप का, ताकि कोई भी आदमी बिट्रे ना कर सके, क्योंकि भाई अगर एक आदमी के पास सारा वो मैप होगा तो वो फटाफट ढूंढ के अपने पास लेके पता नहीं कहाँ भाग जाए। तो चारों ने एक एक टुकड़ा ले रखा था उसके मैप का जहाँ पे वो पूरा ट्रेजर इन्होंने दबा रखा था। तो ये बड़ा चालाकी से काम लेते हैं कि भैया क्या करते हैं, चारों लोग एक एक टुकड़ा ले लेते हैं इसका मैप का, ताकि किसी के मन में भी थोड़ी सी भी गद्दारी करने का काम आए ना तो फिर वो नहीं कर सकता, बिकॉज आपके पास सारा मैप ही नहीं है। तो आपको चारों लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, तो सारे लोग मिलके ही उस ट्रेजर को हम बांटेंगे। तो इस तरीके का इनका कुछ स्कीम था। तो अब इसके बाद क्या होता है कि जो Sherlock Holmes है वो बहुत ज़्यादा डीपर तरीके से इस केस में इन्वॉल्व हो जाते हैं। अब क्या होता है कि जैसे ही वो उस कन्विक्ट के पास पहुंचने की कोशिश करते हैं उनका डेथ हो जाता है। तो मिस्टीरियस कंडीशंस में जिस आदमी के पास भी ये पहुंचने की कोशिश कर रहे थे वो मर जा रहा था उन चारों में से। तो इनका मेन मोटिव ये था कि वो लास्ट कन्विक्ट तक पहुंच पाए उसके मरने से पहले। तो बहुत ही एडवेंचरस सा दिखाया गया है यहाँ पे पूरा बोट के अंदर उनका journey to the river Thames. बाद में जो Sherlock Holmes है उनको पता चलता है इस लोकेशन का जहाँ पे वो हिडन ट्रेजर था, मतलब फाइनली वो पता लगा लेते हैं इसके बारे में। और मैरी थी जो उनको कहाँ से वो सारे गिफ्ट आ रहे थे, दैट वाज अ अटेम्प्ट, मतलब कि उनके जो फादर हैं वो ही भेज रहे थे ताकि वो अपने रोल को अमेंड कर सके इन द ट्रेजर्स थेफ्ट। की जो चोरी हुई थी वहाँ पे उससे वो अपना थोड़ा सा रोल हटा सके, that's why he was sending her this, uh, pearls every year, जो कि वो कह रही थी ना कि हमें स्ट्रेंज कोई आदमी भेज रहा है उसका मुझे नाम भी नहीं पता। तो वैल्यूएबल पर्ल्स जो उसे रिसीव हो रहे थे those were sent by her father only. In the end जो जस्टिस है वो सर्व कर दिया जाता है, गिल्टी पार्टीज को एप्रीहेंड किया जाता है। और जो मैरी वॉटसन है और डॉक्टर जॉन वॉटसन वो एक रोमांटिक रिलेशनशिप डेवलप कर लेते हैं और स्टोरी एंड होती है विद द प्रॉमिस कि हम बहुत सारे एडवेंचर्स करेंगे Sherlock Holmes के साथ। अब बात करते हैं themes की। तो हमारा सबसे पहला थीम है क्राइम एंड पुलिसिंग।
तो इस नॉवल के अंदर बहुत ज़्यादा कंसर्न दिखाया गया है रिगार्डिंग क्राइम और उसका क्या इफेक्टिवनेस है पुलिस फोर्स का विक्टोरियन लंदन के अंदर। तो पूरा एक जो उसके फ्लोज हैं और जो सारी चीज़ें हैं, कैसे इंडिपेंडेंटली काम करता है पुलिस, उन सारी चीज़ों को यहाँ पे दिखाया गया है। Then the second is scientific advancement. तो जो नाइनटीन सेंचुरी था विक्टोरियन एरा, उसके अंदर बहुत ज़्यादा साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हुई थी। तो यहाँ पे जो Sherlock Holmes हैं वो फोकस करते हैं डिटेक्टिव रीजनिंग पे, फोरेंसिक साइंस पे, जो कि आपको दिखाता है कि साइंस में बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट हो रही थी। Then is mystery and sensationalism. तो जो विक्टोरियन literature है वो बहुत ही मिस्ट्रीज को, सेंसेशनल एलिमेंट्स को फिगर करता है, फीचर करता है अपनी स्टोरीज और वर्क्स के अंदर। तो ऐसा ही किया गया है The Sign of Four के अंदर भी, जहाँ पे इन सारे एलिमेंट्स को ऐड किया गया है ताकि उस टाइम के जो रीडर्स हैं उनमें इस बुक को पॉपुलर किया जा सके। देन इज क्लास डिवीजन, कि किस तरीके से जो विक्टोरियन सोसाइटी है वो क्लास के नाम पर बटी हुई थी, वो एविडेंट था इन द नॉवल, जहाँ पे जो डॉक्टर जॉन वॉटसन है वो रिप्रेजेंट करते हैं द मिडिल क्लास, वाइल जो मिस्टीरियस क्लाइंट थी मैरी मॉटसन वो एक प्रिविलेज्ड background से आती थी। तो इस तरीके से आपको बहुत सारे करेक्टर्स और मिलेंगे जब आप इसका पूरा डिटेल समरी देखोगे। I have not covered that much detailed summary, क्योंकि समरी आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं, because the most important thing here is to learn the themes and symbols and this all things. तो अगर आप चाहते हैं कि मैं समरी को डिटेल वे में कवर करूं तो उसका सेपरेट वीडियो बना दिया जाएगा, otherwise this is more than sufficient अगर आप ये सारी चीज़ें भी कवर कर लेते हैं तो। फिर हमारा लास्ट पार्ट आता है सिंबल्स। तो सबसे पहला सिंबल है द आगरा ट्रेजर। तो जो ये ट्रेजर है वो सिंबलाइज करता है वेल्थ और ग्रीड को, कि एक जो वैल्यूएबल ऑब्जेक्ट है वो आदमी को क्या-क्या करने पे मजबूर कर देता है, मतलब कि इंसान बिल्कुल अंधा हो जाता है after seeing this much money and wealth. There is small foot Indians, तो ये अंडमान आइलैंडर्स का जो ग्रुप था उसको शो करने के लिए था, ताकि वो जो ब्रिटिश कॉलोनियल एम्पायर था उसके पास्ट को हम दिखा सकें in the exotic and mysterious elements. Now the third symbol is river Thames. तो जो ये रिवर है वो सिंबल ऑफ लाइफ है and passage of time. Now the last symbol is the sign of four tattoo. तो जो ये टैटू था वो करेक्टर के शोल्डर पे था और वो सिंबल था उसके क्रिमिनल पास्ट का और उसके कनेक्शन विद द ट्रेजरी का। तो इसने भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लू के रूप में काम किया पूरी स्टोरी के अंदर और उस स्टोरी की अनफोल्डिंग के अंदर, कैसे पूरा डिटेक्टिव ने इन सारी चीज़ों को, छोटी-छोटी चीज़ों को कलेक्ट किया and then he reach to the conclusion कि भाई हाँ, यहाँ से ऐसा पूरा ये पूरा जो प्लॉट है उसको प्लान किया गया था। तो I hope it's clear and if you have any questions तो उसे आप पूछ सकते हैं। किसी और टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट्स कर सकते हैं। Then is don't forget to subscribe the channel, like the video and share it with your friends. आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ वो भी कर दीजिए, आपका कुछ नहीं जाता, it just take single minute, comment, like and subscribe करने में। All right, I will meet in the next video. Till then take care, stay happy, stay healthy.